हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम जानेंगे 2D आकृति और 3D आकृति किसे कहते हैं और यह भी जानेंगे कि 2D आकृति और 3D आकृति में क्या अंतर है। तो ध्यान से देखिए, यहाँ पर देखिए 2D आकृति जिसे इंग्लिश में कहते हैं टू डायमेंशनल शेप। टू का मतलब हो जाएगा टू, यानी दो का मतलब हो जाएगा टू, और डी का मतलब डायमेंशनल और आकृति का इंग्लिश शेप होता है। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। और 2D आकृति को हम द्विविमीय आकृति कहते हैं, तो ध्यान में रखिएगा, ठीक है। यहाँ पर गौर कीजिए, लिखा हुआ है कि जिस भी आकृति में लंबाई और चौड़ाई होती है तो वैसे आकृति को 2D आकृति कहते हैं, यानी द्विविमीय आकृति कहते हैं। तो गाइज यहाँ पर जैसे मैं आपको दिख रहा होगा आयत, वर्ग, त्रिभुज, ये सब के सब क्या हैं, 2D आकृति हैं, यानी जिसमें लंबाई और चौड़ाई होगा जिस भी आकृति में, उस आकृति को कहेंगे हम 2D आकृति। यहाँ पर ध्यान दीजिए, अभी आपको नहीं आया होगा। ये जो आकृति आप देख पा रहे हैं, इस आकृति में देखिए ये आयत है और आयत में इधर दिख रहा होगा आपको लंबाई और इधर चौड़ाई, इधर आप ले सकते हैं लंबाई, इधर चौड़ाई। तो इसमें आयत में दिख रहा होगा लंबाई और चौड़ाई, तो आयत हमारा क्या है, 2D आकृति। आगे है वर्ग, अब वर्ग में इधर लंबाई इधर चौड़ाई, तो वर्ग भी हमारा 2D आकृति है, ठीक है। इसी प्रकार का कोई भी त्रिभुज ले लीजिए, तो यहाँ पर है समकोण त्रिभुज, तो इधर भी लंबाई हो जाएगा, इधर चौड़ाई हो जाएगा, तो यह भी क्या है, 2D आकृति, ठीक है। यहाँ पर भी देखिए लंबाई इधर चौड़ाई, इधर लंबाई इधर चौड़ाई, या इधर लंबाई इधर चौड़ाई। तो यहाँ पर जितने भी आकृति ये जो दिख रहे हैं, ये सब के सब 2D आकृति हैं। ये 2D आकृति इसलिए हैं क्योंकि इनमें एक लंबाई होता है और चौड़ाई होता है, ठीक है। तो 2D आकृति में आसानी से याद रखिएगा कि लंबाई होता है और साथ ही साथ केवल चौड़ाई होता है, तो वैसे आकृति को हम 2D आकृति कहते हैं, ठीक है। तो 2D आकृति आपको आ गया होगा। चलिए अब समझ लेते हैं 3D आकृति। यहाँ पर ध्यान दीजिए, 3D आकृति जिसे इंग्लिश में कह सकते हैं थ्री डायमेंशनल शेप। थ्री का मतलब यानी तीन का मतलब थ्री, डी का मतलब डायमेंशनल और आकृति का इंग्लिश हो ही जाएगा शेप, मैंने आपको बता ही रखा है पीछे। यहाँ पर गौर कीजिए, परिभाषा को देखिए कि जिस भी आकृति में लंबाई, चौड़ाई और मोटाई होती है तो वैसे आकृति को 3D आकृति कहते हैं।
ध्यान रखिएगा, 3D आकृति यानी इसको त्रिविमीय आकृति भी कह सकते हैं और ठोस आकृति भी कह सकते हैं, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। जैसे में मैंने ले रखा है घन, घन, घनाभ, बेलन, शंकु, ये सब के सब क्या होते हैं? 3D आकृति। यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए चित्र में, ये है आपके सामने घन। इस घन में देखिए लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और साथ ही साथ मोटाई भी है, यानी मोटाई कहने का मतलब ऊंचाई और गहराई भी है। तो ये घन हमारा क्या हो जाएगा? 3D आकृति। ठीक है, इधर घनाभ भी देखिए, घनाभ में भी इधर लंबाई, इधर चौड़ाई और साथ ही साथ गहराई यानी मोटाई भी है, ऊंचाई भी है इसमें। तो घनाभ भी हमारा क्या हो जाएगा? 3D आकृति। इसके बाद गोला, गोला आप ले सकते हैं फुटबॉल। फुटबॉल में देख सकते हैं लंबाई भी होता है, चौड़ाई भी होता है और साथ ही साथ मोटाई भी होता है, यानी ऊंचाई और गहराई भी होता है। तो गोला हमारा क्या हो जाएगा? जैसे फुटबॉल हमारा क्या हो जाएगा? 3D आकृति। जी हाँ साथियों, फुटबॉल क्या हो जाएगा? 3D आकृति। आगे आपको दिख रहा होगा बेलन, ये बेलन भी क्या है? 3D आकृति। क्यों? लंबाई भी है, चौड़ाई भी है और गहराई और साथ ही साथ ऊंचाई भी है। तो बेलन भी हमारा क्या हो जाएगा? 3D आकृति। शंकु भी और त्रिज्या खंड भी, ये सब क्या है? 3D आकृति। आपके सामने अभी क्या दिख रहा है? आपको ईंट तो दिख भी रहा होगा। ईंट क्या है हमारा? ईंट हमारा एक 3D आकृति ही है। और ध्यान दीजिएगा, 3D आकृति को हम छू सकते हैं और 2D आकृति को नहीं छू सकते हैं। 2D आकृति को केवल और केवल छाप कर देख सकते हैं, लेकिन 3D आकृति को छू सकते हैं। अब आप ही बताइए, ईंटा, ईंटा को हम छू सकते हैं या नहीं? ईंटा जो होता है कुछ इस प्रकार के होता है, आप इसे अच्छा से छाप लीजिएगा। तो ईंट जो होता है हमारा, ईंट ये क्या है? 3D आकृति है। ईंट की जगह पर आप बक्सा भी ले सकते हैं। बक्सा हमारा क्या है? एक 3D आकृति है। और घर भी आप ले सकते हैं, घर भी क्या है? 3D आकृति ही है। तो 3D आकृति को हम छू भी सकते हैं और 2D आकृति को नहीं छू सकते हैं। तो 3D आकृति समझ में आ गया होगा कि किसे कहते हैं और 2D आकृति किसे कहते हैं, और अंतर भी पता लग गया होगा कि 2D और 3D में क्या अंतर है। तो I hope इस वीडियो से आप बहुत कुछ सीख चुके होंगे। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो इस वीडियो के लिए लाइक कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर लेना यार। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।